लोगे इसमें को शिरू आपका स्वागत करते हैं दिन्यूस टॉक चनल में वे सहारा लोगों का सहारा बनी ये लेडी सब इंस्पेक्टर मदद पाकर फूट-फूट को रोए बजुर्ग चलिए हम आप लोगों को बताते हैं ये लेटेस अबडेट जो की लेडी इंस्पेक्टर से जुड़ी हुई है कहां से आ रही है इसके उपर नज़र डालते हैं चाहिए को जरू सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को दबाएए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेल कीजिए अभी थंड का मौसम है और थंड का मौसम जो है वो काफी जादा अचलि में बे सहारा लोगों के लिए बहुत बड़ी एक बित्ता लेके आता है जो लोग घर से निकाल दिये गए हैं जो लोग भीक मांग के अपना गुजारा करती हैं जो लोग फुट बाग पर रहती हैं और थंड की मौसम में उनको सही तरीके का मोटा कपड़ा या सोने के लिए कंबल जब नहीं मिलता है तब उनके लिए थंड का मौसम जो है बहुत ही बित्ता लेके आता है पर इसी दुरानी काफ़ साए लोग ऐसे अच्छे सामने आते हैं जो कि इनका सहारा बन जाते हैं जैसे कि आज हमारे सामने इन दौर से मामला आ रहा है एक लेडी सब इंस्पेक्टर से जुडा हुआ जिनका नाम अनीला बताया जारा है अनीला जो है वो एक एंजियो के साथ जुडी रुई है इन्होंने ये कंबल देने का सिलसला जो है 2019 से स्टार्ट किया और अब तक भी ये सिलसला जो है वो चलाके रखी रुई है और ये रात को निकलती हैं धेर सारे कंबल लेके जहां पर इनको कोई भी बजर्ग या कोई भी एक्चली में बेसहारा इंसान मिलता है जिनके पास ठंड से बचने के लिए गरम कपड़े या गरम कंबल नहीं है ये उनसे बात करती है जाके और वहां पर उनको कंबल देती है जिससे लोग जो है वो एक्चली में इनके लिए दुआ मांगते हैं इनको आशिरवाद देते हैं और रो रो के उनका बुरा हाल हो जाता है कि कोई आखिरकार उनके लिए आया जरूर है जबकि उन बजर्गों को उन लोगों को घर से निकाल दिया गया है वैसा ही इन दौर के रेलवे स्टेशन पे जो है एक बुजर्ग थी और ये महिला अनीला जो है जो की लीडी सब इंस्पेक्टर है ये वहाँ पर पहुंच गई ये वहाँ पर घूम रही थी और इनको एक महिला जो है बुजर्ग महिला दिखाई थी और बुजर्ग महिला से जब इनने बात क तो उनके पास ठंड से बचने का कोई भी साधन नहीं था तो लेडी सब इंस्पेक्टर ने अनीला जी ने जो है इनको एक कमबल दिया जिसके बाद वो बजुर्ग का रोरो के बुरा हाल हो गया और इस लेडी सब इंस्पेक्टर को उन्होंने गले से लगा लिया ये वीडिय के लिए गलफ्स प्रवाइड कर सकते हैं सर के लिए कैप प्रवाइड कर सकते हैं कानों के लिए हम लोग मास्क प्रवाइड कर सकते हैं हर एक चीज के लिए हम कैपेबल हैं पर कुछ लोग इन चीजों को लेने के लिए कैपेबल नहीं होते हैं अगर आप उनको कुछ देन के लिए capable हैं तो कभी भी एक पर मदद करके जरूर देखिए बहुत अच्छा लगेगा इसी के साथ मैं लेती हूं जासत नमस्कार